तो हमने इस शोज़ डेटा पर लूप करके उन सभी को रेंडर करा लिया है, लेकिन फ़िलहाल अभी भी हमारी वेबसाइट बिल्कुल स्टेटिक है। एक बार ये यूआई लोड हो गई है, इसके बाद इसमें कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। तो पेज को डायनेमिक बनाने के लिए कि यूज़र इसके साथ कुछ भी इंटरेक्ट करे और उसके हिसाब से यूआई में कुछ चेंज हो, तो इसके लिए हमें यूज़र इवेंट्स को कैप्चर करना होगा। तो नॉर्मल हम JavaScript में यूज़र इवेंट को कैप्चर करते थे डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर का यूज़ करके, और फिर उसके अंदर हम कोई भी एलिमेंट सिलेक्ट करते थे जिस पे हमें वो इवेंट कैप्चर करना है, और फिर उसके बाद ऐड इवेंट लिसनर का यूज़ करके हम उस पर इवेंट लगाते थे। लेकिन react में हम ऐसे डायरेक्ट डोम मैनिपुलेशन नहीं करते, इसकी जगह हम डायरेक्ट किसी भी एलिमेंट के अंदर प्रोप का यूज़ करके इवेंट्स को कैप्चर कर सकते हैं। जैसे मान लो अगर हमें क्लिक इवेंट को कैप्चर करना है तो हम इसके अंदर पास कर देंगे ऑन क्लिक प्रोप, और ये एक्सेप्ट करता है एक फंक्शन। ये फंक्शन हम एक एरो फंक्शन बना सकते हैं, या फिर हम फंक्शन कीवर्ड का यूज़ करके भी फंक्शन यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी हम फंक्शन में अपना कुछ भी कोड लिखेंगे, अब ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा जब भी हम इस डिव एलिमेंट पर क्लिक करेंगे। तो इसको टेस्ट करते हैं, हम जाएंगे इंस्पेक्ट पे और किसी भी एलिमेंट पर क्लिक करेंगे तो हमारा क्लिक इवेंट अच्छे से काम कर रहा है। ऐसे ही हमारे पास बाकी सभी इवेंट लिसनर्स हैं जो ऑन कीवर्ड से स्टार्ट होते हैं, जैसे on mouse enter, on mouse down, ये सभी इवेंट्स हमें मिल जाएंगे। अब एक और बात का ध्यान रखना हमें ज़रूरी है कि ये जो प्रोप्स हैं इवेंट्स वाले, ये हमारे जो इनबिल्ट एच टी एम एल के एलिमेंट्स हैं जैसे डिव, एच टू वगैरह, इन पे ही काम करेंगे। अब जैसे हमारा ये शो कंपोनेंट है जो हमने खुद बनाया है, इस पर अगर हम ऑन क्लिक इवेंट का यूज़ करने का ट्राई करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। React समझेगा ये एक शो का प्रोप है जिसको हम शो के अंदर यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको खुद के बनाए किसी कंपोनेंट पे कोई भी इवेंट लिसनर लगाना है तो हमें let's say यहाँ पर एक कुछ भी फंक्शन है। अब ये फंक्शन हम यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं ऑन क्लिक हैंडलर के नाम से, और जो भी हमारा पेरेंट एलिमेंट है उस कंपोनेंट के अंदर, वहाँ पर फिर ऑन क्लिक के अंदर ये फंक्शन पास कर सकते हैं। तो खुद के बनाए कंपोनेंट्स पर ऐसे हम इवेंट्स को कैप्चर कर सकते हैं। तो अभी के लिए हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हटा देंगे यहाँ से भी। अब इसका यूज़ करके मान लो हमें एक Like काउंटर बनाना है जो हर शो के अंदर होगा, तो हम शो कंपोनेंट में आएंगे और इस पीरियड के बाजू में हमें एक चाहिए हर्ट का आइकन और उसके बाद एक काउंटर। अब आइकन के लिए या तो हम उसको डाउनलोड करें फिर उसको इंपोर्ट करके यूज़ करें, और एक ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है कि हम किसी भी आइकन के पैकेज को इंस्टॉल कर लें। तो ये काफ़ी ईजी ऑप्शन है। तो आप npm की रजिस्ट्री पे जाकर यहाँ पर कोई भी पैकेज सर्च कर सकते हैं, जैसे आइकन्स, और इनमें से जो भी पैकेज आपको अच्छा लगे उसको आप इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल यूज़ करूँगा लूसिड react, ये भी एक आइकन पैक है। तो इसको अपने प्रोजेक्ट में इंस्टॉल करने के लिए हम एक और नया टर्मिनल खोलते हैं और npm से हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। अब हम अपने पैकेज डॉट जेसन में जाके देखेंगे तो हमारा आइकन वाला पैकेज इंस्टॉल हो गया है। तो इसकी वेबसाइट पर जाके देखते हैं कि हर्ट वाले आइकन को हम कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं। हम जाएंगे आइकन्स पे और यहाँ पे सर्च करेंगे हर्ट। तो यहाँ से JSX का कोड हम कर लेंगे इसका कॉपी और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। तो इसको हमें इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो इंपोर्ट करने के लिए कंपोनेंट के नाम के बिल्कुल एंड पे कर्सर लाओ और दबा दो कंट्रोल स्पेस, और VS Code के सजेशंस में से फिर हम इसको लूसिड react से इंपोर्ट कर लेंगे। बढ़िया, हमारा आइकन आ गया है। अब इसके बाद हमें चाहिए एक काउंटर जो लाइक्स को काउंट करे। तो एक वेरिएबल बना लेते हैं पहले काउंटर नाम का, और उसकी पहले डिफ़ॉल्ट वैल्यू रहेगी ज़ीरो। अब यहाँ पे हम इस काउंटर को ऐड कर देंगे। अब हर्ट आइकन पे हमें ऑन क्लिक इवेंट लगाना है। अब डायरेक्ट यहाँ पे फंक्शन की डेफिनेशन देने के बजाय बेस्ट प्रैक्टिस ये रहेगी कि हम एक अलग फंक्शन बना लें और यहाँ पे उस फंक्शन का सिर्फ नाम पास कर दें। जैसे Like बटन हैंडलर नाम का हम एक फंक्शन बना सकते हैं। अपनी JSX के बाहर एक एरो फंक्शन बना लेंगे। अब इस हर्ट बटन पर कोई क्लिक करेगा, हमें इस काउंटर को एक बढ़ाना है। तो काउंटर में हम एक वैल्यू बढ़ा देंगे जो उसकी प्रीवियस वैल्यू है उससे। अब चेक करके देखते हैं यूआई में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। तो एक बार कंसोल डॉट लॉग करा के देखते हैं कि हमारा फंक्शन रन भी हो रहा है या नहीं। तो हमारा फंक्शन तो रन हो रहा है, लेकिन फिर भी यूआई में कोई चेंज नहीं आ रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि react को वेरिएबल से कोई मतलब नहीं है। तो इसको समझने के लिए हमें react को थोड़ा और अच्छे से समझना होगा। तो हमारा एक जो कंपोनेंट है वो बेसिकली एक फंक्शन है, और इस फंक्शन को हमने कॉल कब किया? हमने तो कभी कॉल किया ही नहीं है।
तो इस शो फ़ंक्शन को हमने इस शोज़ वाले फ़ंक्शन में यूज़ कर रखा है। तो जब भी हम ऐसे कंपोनेंट को किसी को यूज़ करते हैं, बेसिकली react में हम उसको कॉल ही कर रहे हैं। तो जो हमारा ये शोज़ वाला कंपोनेंट है, इसको कौन कॉल कर रहा है? जो हमारा मेन ऐप कंपोनेंट है। और जो हमारा ऐप का फ़ंक्शन है उसको कौन कॉल कर रहा है? उसको हमारा डायरेक्ट react कॉल कर रहा है। तो क्या हुआ, पहले हमारा ऐप एग्जीक्यूट हुआ, ऐप के अंदर हमारा शो कंपोनेंट था, ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट हुआ। उसके बाद हमारा शोज़ वाला कंपोनेंट एग्जीक्यूट हुआ। तो इसने देखा कि इसके अंदर हमारे मल्टीपल शोज़ कंपोनेंट भी हैं। अब इसने ये शो वाले मल्टीपल कंपोनेंट्स को एग्जीक्यूट कर दिया और हमारी फाइनल यूआई रेंडर हो गई। लेकिन अब हम इस वेरिएबल को चेंज कर रहे हैं तो ये चेंज तो हो रहा है, लेकिन ये फंक्शन अब दोबारा कॉल नहीं हो रहा। react को किसी वेरिएबल से मतलब ही नहीं है, कोई भी वेरिएबल की वैल्यू चेंज हो रही है, कुछ भी हो रहा हो। उसने एक बार जो भी हमारे कंपोनेंट ट्री में जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनको रेंडर कर दिया है, अब दोबारा वो उनको रेंडर नहीं करता। तो हमें react को स्पेशली बताना पड़ेगा कि सुन भाई, ये हमारा स्पेशल वेरिएबल है, जब इसकी वैल्यू चेंज हो मुझे इस फंक्शन को दोबारा एग्जीक्यूट करना है और यूआई में वो वैल्यू दोबारा से अपडेट करनी है। तो ऐसा स्पेशल डेटा जिस पे हमारी यूआई डिपेंड करती है उसको बोलते हैं स्टेट। तो हमें इस नॉर्मल वेरिएबल की जगह एक स्पेशल स्टेट वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो react में स्टेट बनाने के लिए या स्टेट का यूज़ करने के लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा यूज़ स्टेट मेथड, जिसको हम इंपोर्ट कर सकते हैं react से। तो ये होगा एक named import use state from React. अब इस मेथड को हम यूज़ करते हैं, तो लिखो यूज़ स्टेट। अब इस मेथड के अंदर हमें देनी होगी स्टेट की एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू। जैसे हम वेरिएबल डिक्लेयर करते टाइम एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू देते हैं, वैसे ही तो स्टार्टिंग वैल्यू हम दे देंगे ज़ीरो। अब ये मेथड कुछ चीज़ें रिटर्न करता है, तो उसको एक वेरिएबल में स्टोर करा लेते हैं और चेक करते हैं कि क्या ये रिटर्न करता है। तो जितने भी हमारे पास शो कंपोनेंट थे सभी में ये प्रिंट हो गया है। तो ये एक एरे रिटर्न कर रहा है जिसमें पहली वैल्यू है जो हमने डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट की थी और दूसरा एक फंक्शन है। तो ये एक सेटर फंक्शन है जिसका यूज़ करके हम इस स्टेट वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। तो हम एक काम करेंगे कि डिस्ट्रक्चरिंग का यूज़ करके तो वैल्यू को हम काउंटर में स्टोर करा लेंगे और मेथड का नाम हम दे सकते हैं सेट काउंटर। बढ़िया, अब ये काउंटर हमारा एक स्पेशल वेरिएबल है जो हमने यूज स्टेट से मिला है। तो अब ट्राई करते हैं, अब भी कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि हम इस काउंटर को नॉर्मल तरीके से अपडेट कर रहे हैं। स्टेट को अपडेट करने के लिए हमें ये फंक्शन का यूज़ करना ही पड़ेगा।
तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे सेट काउंटर का, उसकी वैल्यू कर देंगे जो हमारी प्रीवियस वैल्यू है काउंटर की और प्लस वन। अब हम ट्राई करेंगे तो हमारा Like काउंटर परफेक्टली वर्क कर रहा है, बढ़िया। तो डायनेमिक एप्लीकेशंस बनाने के लिए स्टेट का यूज़ हम हर जगह करते हैं, चाहे वो नोटिफिकेशंस के अलर्ट्स हों या एक कार्ट का सेक्शन हो, सब में हमें यूआई को यूज़र इंटरेक्शन से अपडेट करना पड़ेगा। तो इन सब में स्टेट का यूज़ होगा ही होगा। तो स्टेट react का बहुत ही इंटीग्रल पार्ट है। अब स्टेट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें जानना बहुत ज़रूरी है। पहले तो अगर हम एक बार इंस्पेक्ट पर जाके चेक करेंगे, एक बार रीसेट करते हैं यूआई को, स्टार्टिंग में हमारे काउंटर की वैल्यू है ज़ीरो। अब जब हमारा काउंटर अपडेट हो गया है उसके बाद फिर से काउंटर को प्रिंट करा के देखते हैं। तो पहले हमारी ज़ीरो है, अब हम बटन पे क्लिक करेंगे तो जो लाइन थर्टीन है, यानी ये वाली लाइन है, अभी भी इसमें ज़ीरो प्रिंट हुआ है। और जब स्टेट अपडेट हुई तो फंक्शन हमारा दोबारा एग्जीक्यूट होगा, तब जाके काउंटर की वैल्यू वन हुई है। तो react जितनी भी हमारी स्टेट में अपडेट्स हैं उनको स्केड्यूल करता है। तो अगर हम लेटेस्ट स्टेट को जस्ट उसके अपडेट होने के बाद एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो हमें प्रीवियस जो स्टेट है वही मिलेगी। सेकंड पॉइंट है, हमारी स्टेट की जो वैल्यू है वो पर कंपोनेंट इंस्टांस की अलग होती है। यानी हमारा ये शिनचैन वाला कंपोनेंट है, इसकी स्टेट की वैल्यू अलग है, ये छोटा भीम वाला इंस्टांस है, इसकी स्टेट की वैल्यू अलग है। तो जो मेन हमारा जो शो कंपोनेंट है वो एक टेम्पलेट है और इस टेम्पलेट का यूज़ करके हमने मल्टीपल शोज कंपोनेंट को यूआई में अपने रेंडर किया है। अब इन सब के पास काउंटर स्टेट की अपनी खुद की अलग-अलग कॉपी होगी और जब एक काउंटर में चेंज होगा दूसरी स्टेट्स हमारी सेम रहेंगी। अब नेक्स्ट पॉइंट समझने के लिए पहले हमें कंपोनेंट की लाइफ साइकिल को समझना पड़ेगा। तो एक कंपोनेंट की लाइफ में मेनली तीन चीज़ें होती हैं। पहले कंपोनेंट हमारे डोम में ऐड होता है जिसको बोलते हैं माउंटिंग। उसके बाद कंपोनेंट अपडेट हो सकता है जिसको बोलते हैं हम री रेंडरिंग, और फाइनली हम कंपोनेंट को डोम से रिमूव कर सकते हैं जिसको बोलते हैं अनमाउंटिंग। तो इस पहले स्टेज में जब हमारा कंपोनेंट माउंट होता है, स्टेट में हमारी डिफ़ॉल्ट वैल्यू असाइन हो जाती है। अब मान लो स्टेट में कुछ चेंज आया, अब हमारा कंपोनेंट है सेकंड फेज में, तो जब कंपोनेंट री रेंडर होता है हमारी जो भी अपडेटेड वैल्यू है वो स्टेट में असाइन होगी, ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू दोबारा से असाइन नहीं होगी। लास्ट में अगर हमारा कंपोनेंट डोम से अनमाउंट हो गया तो हमारी एग्जिस्टिंग स्टेट डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो स्टेट is not permanent. अब लास्ट पॉइंट, जब भी हमारी स्टेट में कोई भी चेंज होगा तो कौन-कौन से कंपोनेंट उससे री रेंडर होंगे। तो पहला तो ऑब्वियस है, जिस कंपोनेंट से वो स्टेट लिंक होगी वो री रेंडर होगा।
और सेकंड, अगर उसके कोई चाइल्ड कंपोनेंट्स है वो भी री रेंडर होंगे। तो बस यार इतना है इस वीडियो में। नेक्स्ट एपिसोड में हम स्टेट का यूज़ करके इस सर्च बार को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Take care, bye.